आकासिय बिजली गिरने से खेत में काम कर रही कॉलेज की सात्रा की दर्धनाक मौत साईलाउटकुण सहत्र के डावली गाव में रविवा सुब आकासिय बिजली गिरने से एक बाली का समेट तिन पैशों की मौत हो गई गाव के सरपंस हनुमान राम देड़ू ने बताया कि डाबली गाव में एक खेत में रेवी कुमारी पुत्री लिखमा राम जाट चस्रों की खरपतवार कर रही थी उसके पास दीन बैस भी बंदी हुई थी बारिस का मोसम बना हुआ था सुबह करीब नो बजे आकासिय बिजली बैसो पर गिर गई बैसो पर गिरने के दोरा नाकासिय बिजली ने रेवी कुमारी को भी सपेट में ले लिया जिससे बाली का समय तिनो बैसों की मौके पर मौत हो गई जानकारी मिलते ही ग्रामीन वा पुलिस परश्रासन मौके पर पहुँचा आफसे कारवाई शुरू की सबको साहिला के समुदैक स्वस्ते केंद्र की मोर्शरी में ले जाया गया जहां पोस्ट माटम का अर्शा परिज्णों को सुपूर्द किया शिंद्री की सरकारी कॉलिज की विजारती थी रेवी कुमारी, रेवी कुमारी कॉलिज में अधियंद्रती वा शिंद्री बाड मेर की सरकारी कॉलिज में पर्तम वर्ष्टी विजारती थी, पड़ाई के साथ साथ अवकास के दोरान परिवार को खेती में भी सयोग करती थी, रवीवार को छुटी होने के कारण वा खेत में खर्पतवार कर रही थी इस दोरान गिरी आकासिय बिजली ने उसकी जान ले ली कई काउं में हुई बारिस मोसम में बदलाव शुरू हो गया सुबे से ही आस्मान में बादल साही हुए है सीराणा शौसवा समेथ शाहल आपकुण 57 भर में बारिस का मोسम सुबे से जारी है ऐसे में किसानों के खेतों में जीरा सर्ष्रों और आयडा समेथ फसलों की बुवई की हुई है कुछ फ़सलों को भायता मिलेगा तो अनार की फसल में नुक्सान की आसंका बनी हुई है लोग खेतों के काम में जुटे हुए हैं लेकिन इस परकार से आकासी बिजली गिरने की घड़नाओं से किसानों में भी खौप का माहोल बन गया है